Hello guys, welcome back my YouTube channel AJ classes. आज का टॉपिक जो है वो lasika है। क्या lasika या lymph. अब देखिए गाइस, जैसे कि हम लोग जानते हैं ब्लड जो होता है, ब्लड में हमारे बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कि हीमोग्लोबिन हो गया, वाइट जो है प्लाज्मा हो गया, और सफ़ेद रक्त कणिका हो गई, लाल रुधिर कणिका हो गई, ये सब चीज़ें होती हैं और उसमें प्लाज्मा भी होता है। उसी प्रकार ब्लड में एक चीज़ पाया जाता है lasika. क्या पाया जाता है? lasika या lymph बोलते हैं। अब इसके बारे में बात करेंगे, lymph होता क्या है और ये पाया कहाँ पे जाता है और ये बनता कहाँ है और इसके कार्य क्या होते हैं, ये बीमारियों से लड़ने के लिए ये काम में आता है या नहीं आता, शरीर की रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है कि नहीं बढ़ाता, इसके बारे में बात करें तो इसके बारे में अधिक जानकारी पाने के लिए हमारे इस वीडियो में चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। देखिए गाइस, आज का टॉपिक जो है वो lasika या lymph है। तो बात करते हैं ये होता कैसे है। सबसे पहले ये मतलब इसका कलर कैसे होता है, तो कलर देखिए, रंग जो होता है हल्का पीले रंग का होता है और तरल में होता है। तरल आप जानते हैं लिक्विड। ओके गाइस, इसके बाद में जो आता है सेकंड, शरीर में बहुत सारी लसीका ग्रंथियां होती हैं, यानी कि जहां lasika बनता है, ये lymph जो बनता है, ऐसे ऐसी ऐसी ग्रंथियां ग्लैंड हैं हमारे शरीर में, बहुत सारी ग्लैंड हैं जो lymph बनाने का कार्य करती हैं। ओके गाइस, तो ये हो गई शरीर में इतनी ज़्यादा सारी lymph ग्रंथियाँ होती हैं जो lymph या lasika बनाने का कार्य करती हैं। अब बात करते हैं lasika आगे निकलकर, मतलब कि जो lasika होता है वो बन के आगे निकल कर आगे, मतलब कि बन के आगे निकल जाता है। ओके गाइस, यानी कि जो ग्रंथियां होती हैं वो lasika को बना के आगे भेज देती हैं। अब इसके बाद में होता है इसका प्रवाह क्या होता है, मतलब कि जैसे कि lasika बना ग्रंथियों में, इसके बाद में जो lasika बन के आगे जब निकलता है, ग्रंथियों से बाहर निकलता है, तो ये किस तरफ की ओर प्रवाहित होता है। जैसे कि आप लोग जानते हैं इलेक्ट्रॉन जो होता है, जैसे कि chemistry पढ़े होंगे तो आप आप वहाँ प्रोटॉन में पढ़े होंगे, जो इलेक्ट्रॉन होता है किसकी तरफ आकर्षित होता है, प्रोटॉन की तरफ, ना कि प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की तरफ आकर्षित होता है। आकर्षण तो दोनों तरफ होता है, लेकिन गतिमान कौन कण होता है, वो इलेक्ट्रॉन होता है। तो सेम सेम इसमें जो होता है, lasika बनता है ग्रंथि में, ग्रंथि निकालती है, लेकिन ये किसकी तरफ जाता है, तो वह यहाँ पे देखिए जो किसकी तरफ जाता है, ये एक ही दिशा में जाता है, अर्थात कोशिका से हृदय की तरफ। कोशिका यानी कि टिश्यू जो होता है, या हमारे हाथ में बने, पंजे में बने, पैर में बने, कहीं भी बने, जाएगा हार्ट के पास ही, दिल के पास ही जाएगा ये lasika. तो इसका जो दिशा होती है, एक दिशा होती है जिसको बोलते हैं एकांक दिशा, वो क्या बोलते हैं, सदिश बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सदिश गाइज। तो सदिश में देखते हैं जो एक तरफ जाए सीधा, उसको ऊपर वेक्टर लगा देते हैं। तो सेम टू सेम जो ये है कि कोशिका से किधर जाता है, हृदय की तरफ जाता है। अब देखिए बात करते हैं इसका कार्य क्या होता है, ये किस चीज़ों के में कार्य आता है, lasika बनने का उद्देश्य क्या होता है। सबसे पहले lasika जो हमारे शरीर से संक्रमण को बचाता है। जैसे कि आप जानते हैं ओमिक्रॉन चल रहा था, ओमिक्रॉन चल आ, ओमिक्रॉन तो अभी चल रहा है, कोरोना चल रहा था, तो इसमें क्या होता था, जो मरीज थे, मरीज को हाइड्रोक्लोरिक क्विन दिया जाता था, हाइड्रोक्लोरिक क्विन दिया जाता था और जो है प्रिकॉशन दिया जाता था कि ऐसा मत करिए, ऐसा ऐसा चीज़ें, मास्क लगा के रखिए, सैनिटाइजर हमेशा करते रहिए, जब तक ये वैक्सीन नहीं बनी थी। तो उस पर उससे पहले कुछ और उपचार थे, क्या थे उसमें जो है lasika चढ़ाया जाता था। किसको lasika चढ़ाया जाता था इंसानों को। जैसे कि क्या क्या किया जाता, जैसे कि कोई खून डोनेट करना, खून निकाल के उसको खून में, खून को एक इतनी बड़ी मशीन थी, मशीन में भर के उसको इतना तेज़ घुमाया जाता, इतना तेज़ घुमाया जाता था कि lasika जो हो, होता है वो ऊपर चलाता था या ऊपर तक चलाता था, उसको निकाल के छान के चढ़ा दिया जाता था और जो है खून जो है फिर से उस इंसान के अंदर डाल दिया जाता था जो स्वस्थ था। ओके गाइस, तो बीमारी में किसके कौन बचाता है, संक्रमण से किस कौन बचाता है, ये बचाता है lasika या lymph होता है। देखिए यहाँ पे लिखा है शरीर को संक्रमण से बचाता है। उसके बाद में ये जो lymph होता है या lasika होता है, हमारे शरीर में अधिक जल होता है तो उसको सोख लेता है। जैसे कि जानते हैं हम हम लोग जितना पानी पीते हैं पूरा पानी हमारे शरीर में यूज नहीं होता है, यूज पूरा पानी हमारा शरीर नहीं कर पाता है। क्यों क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि शरीर को कुछ ही परसेंट पानी चाहिए। लेकिन आप जानते हैं हमारा शरीर कितने परसेंट पानी से बना है, सेवेंटी परसेंट, सिक्सटी फाइव से सिक्सटी सेवन तक बना है, तो मैक्सिमम आप मान लीजिए सेवेंटी परसेंट तक बना है पानी से। तो वैसे अगर आप जो है अगर देखो भी देखोगे भी तो कोई बताएंगे नाइन्टी परसेंट, तो मतलब इक्वल नहीं रहता है ये। ओके गाइस, ये जो होता है जल सोखने का काम करता है, क्योंकि जितना हम पानी पीते हैं उतना पूरा यूज नहीं होता, क्योंकि हमारे बॉडी में ऑलरेडी पहले से भी पानी है और पानी हम पीते भी हैं, और जो है कुछ पानी यूरिन के माध्यम से निकल जाता है, और जो यूरिन के माध्यम से निकलने के बाद जो हमारे शरीर में फालतू पानी बचता है उसको ये lymph सोख लेता है और जो तरल में उसको चेंज करके अपने साथ ही बाहर ले जाता है। ओके गाइस, अब बात करते हैं इसमें होता क्या है, ये इसका और क्या कार्य होता है। इसका कार्य होता है कि इसमें ऑक्सीजन की अपेक्षा कार्बन डाइऑक्साइड अधिक रहता है। जैसे कि हीमोग्लोबिन जानते हैं, हीमोग्लोबिन जो लाल रुधिर कणिका होती है हीमोग्लोबिन के कारण होती है। ओके ओके गाइस, जो आरबीसी या हीमोग्लोबिन आप समझ लीजिए, हीमोग्लोबिन किससे रिएक्शन करता है, ऑक्सीजन से, तब इसको बोलते हैं ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बोलते हैं, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। तो उसी तरीके से ऑक्सीजन मतलब कि जो हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन को प्रवाहन करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को ले आता है। तो इसमें जो lymph में होता है ऑक्सीजन के अपेक्षा, यानी कि ऑक्सीजन कम होता है और कार्बन डाइऑक्साइड अधिक होता है lymph में। ओके गाइस, अब बात करते हैं ये इसका और क्या कार्य होता है। इसका होता है घाव भरने में। अब ये घाव क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए कहीं पे कट गया, उसको जल्दी से घाव भरने में ऊपर से बढ़िया ठीक ठाक होने में ये ज़्यादा सहायता करता है lymph. ओके गाइस, तो lymph जो होता है ये जो होता है क्या बोलते हैं, कोशिकाओं का सेल डिवीजन करने में ज़्यादा मदद करता है। और जो है जाली नुमा जो पड़ती है ना, वो हेपरिन जिसको बोलते हैं, वो मर जाता है, उसके कारण होता है। अब इसके बाद में होता है यह जो होता है यह रक्त में आरबीसी और प्लेटलेट के अंदर नहीं पाया जाता, यानी कि जो हमारा खून है, खून में आरबीसी, आरबीसी यानी कि रेड ब्लड कणिका सेल्स, इसके बाद प्लेटलेट्स। अब ये प्लेटलेट्स जो होता है ये भी होता है जिसको प्लाज्मा बोलते हैं, वो वो भी चढ़ाया जाता था बीमारी में। इन दोनों में नहीं पाया जाता, बाकी डब्ल्यूबीसी में और सब चीज़ों में ये पाया जाता है इसके अंदर में। अब बात करते हैं ये इसका मुख्य कार्य क्या होता है, किस चीज़ से lasika प्रभावित होता है। जैसे कि आप लोग जानते थे पोलियो चल रहा था, अब तो पोलियो का ड्रॉप कोई पिलाने नहीं आता, नहीं पहले आते थे दो बूंद जिंदगी की। तो जो दो बूंद जिंदगी की पिला रहे थे वो वो दवा क्या करती थी, ये lasika तंत्रिका को नुकसान पहुंचाती थी। किसको, इस lasika तंत्रिका को। ये देखिए पोलियो बीमारी में लेकिन दवा से नहीं, जो बीमारी होती है उससे। आप ये, आप ये मत समझना कि जो दवा पिलाते थे दो बूंद से उससे lasika tantra खराब होती है, नहीं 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 नहीं, उस बीमारी से, पोलियो बीमारी से, वो तो बचाने के लिए किया जा रहा है ना, तो पोलियो बीमारी से lasika tantra प्रभावित हो जाता है। तो जैसे कि आप देखते हैं किसी को देखिए आप ऐसे हाथ ही वैसे हो जाता है, किसी को पोलियो जन्मजात कुछ अजीब सा हो जाता है, तो पोलियो, पोलियो मतलब समझते हैं हाथ वाथ के संरचना टेढ़ा मेढ़ा हो जाना। तो ये जो होता है पोलियो, पोलियो जब बीमारी होती है ये lasika tantra को प्रभावित कर देती है। इससे जो है बच्चा जो हमेशा ग्रसित रहता है किसी न किसी बीमारी से, ये ठीक होता है फिर वो, वो ठीक होता है फिर वो, वो ठीक होता है फिर वो, वो ठीक होता है वो, ऐसे बीमारियां चलती रहती हैं। तो ये हो गई थोड़ी सी जानकारी लसीका के बारे में। ओके गाइस, अगर ब्लड के बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो यहाँ लिंक आई बटन पर दिख रहा है, लिंक एंड स्क्रीन पर भी अभी मिल जाएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप पूरी वीडियो देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।